हेलो फ्रेंड्स, माइ नेम इस सिम्रन, आप सबको हैपी क्रिस्मस, हमने क्रिस्मस डेकोरेशन में पेपर का उचलने वाला सांता और पेपर डियर बनाया, आज मैं आपको 3D फ्लावर बनाना सिखाऊंगी फ्लावर बनाने के लिए हमें 20 सेंटी मिटर बाई 1 सेंटी मिटर की 12 स्ट्रिप्स चाहिए स्ट्रिप के सेंटर में ग्लू लगाओ दूसरी स्ट्रिप चिपकाओ ग्लू लगाओ सेंटर स्ट्रिप के लेट और राइट साइड में एक एक स्ट्रिप चिपकाओ ग्लू लगाओ सेंटर स्ट्रिप उपर उठा कर लेट और राइट साइड के स्ट्रिप पर स्ट्रिप चिपकाओ नीचे सेम स्ट्रिप्स फॉलो करो गलू लगाओ, कॉर्नर के स्ट्रिप्स चिपकाओ ऐसे ही और एक पैटन बनाकर पहले वाजे पैटन पर रखो गलू लगाओ, सीधी स्ट्रिप पैटल के उपर चिपकाओ ऐसे ही सब स्ट्रिप्स चिपकाओ फ्लावर पलट कर सेम स्ट्रिप्स फॉलो करो एक्स्ट्रा पेपर कट करो फ्लावर तियार हो जाएगा दिवाली में, न्यू येर में, क्रिस्मस में गर को सजाने के लिए आप यहां फ्लेडी फ्लावर बनाओ ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग डेकोरेशन मेरे सब बनाने के लिए लेकर सब्सक्राइब करो